देश की आधी आबादी कही जाती है महिला शक्ति, और जब महिलाओं की बात आती है तो आजकल वो इतनी सजग हो गई हैं कि चुनाव में कौन से मुद्दे चल रहे हैं, कौन किसको उतार रहा है फील्ड में, किसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, सब उनको पता होता है। और राजनीति अब महिलाओं के लिए पहले जैसी नहीं रही, वो हर मुद्दे पर अपनी राय बेबाक रखती हैं। आज मैं इन महिलाओं से जानना चाहूँगी, जैसा कि लोकसभा चुनाव बेहद नज़दीक हैं और अब महिलाओं के बीच में क्या चर्चा चल रही है और किस तरह के मुद्दे, किस तरह की बातचीत चल रही है, किस तरह की नीतियों पर ये सोच रही हैं, सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में, इसलिए बने रहेगा आखिर तक हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा, आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad. मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जब हम वोट देने जाते हैं तो महिलाओं की जब बात आती है तो महिलाएं देखिए घर में अच्छा प्रबंधन करती हैं तो उन्हें पता है कि बजट क्या होता है, कैसे होता है, और आजकल सब खुलकर अपनी राय रखना चाहती हैं। तो कौन से ऐसे मुद्दे हैं, चाहे से वो सुरक्षा को लेकर हो या फिर उनकी पढ़ाई को लेकर हो, विकास को लेकर हो, तो आपको क्या लगता है कि BJP ने इन सारी नीतियों पर कैसा काम किया है?
BJP जो कि एक राष्ट्रीय पार्टी है, अ, सारी महिलाएं और पूरा देश इस बात से बहुत खुश है कि ये पार्टी बहुत उन्नति कर रही है और मोदी जी ने बहुत ही विकास किया है। मतलब आर्थिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो उन्होंने छोड़ा हो, हर क्षेत्र में, यानी कम से कम उस पचास या पचास या सौ योजनाएं ऐसी होगी जो मोदी जी ने आयुष्मान भारत, उज्ज्वला गैस, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और सुरक्षा के मामले में हेल्पलाइन चालू कर दी कि कोई महिला अगर रात को भी काम करके आती है तो वो अगर अपने आप को असुरक्षित महसूस करती है तो तुरंत वहाँ पे वो गाड़ी पहुँचेगी और महिला की सुरक्षा करेगी। यानी हम मोदी जी का जितना धन्यवाद करें ना उतना कम है।
तो देखा आपने किस तरह से महिलाओं में मोदी जी के लिए जो सम्मान है, उनकी योजनाओं के लिए जो दिल में उनके लिए जगह है, वो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे साथ। मैं आपसे जानना चाहूँगी मैम, जिस तरह से रात को बहू बेटी घर पे निकल घर से बाहर निकलती है तो कांग्रेस में आपने देखा होगा आए दिन महिलाओं के साथ अत्याचार होते थे, पूरे rajasthan में नहीं, आप देखिए देश के हर कोने कोने से, पूरे rajasthan की अगर हम बात करें तो हर कोने से ऐसी खबरें आ रही थी, अपने आप को बाहर निकलने में असुरक्षित महसूस कर रही थी महिला। अब आपको क्या लगता है कि जो राम राज्य आ गया है, क्या वाकई में राम राज्य आ गया है?
वास्तव में राम राम आ आ गया, मोदी ले आए राम राज्य, आ गया राम राज्य, हम सब सुखी हैं।
आप बताइए।
सही है, मोदी जी ने तो बहुत करे, अयोध्या मंदिर में भी बहुत कुछ करे और महिलाओं के लिए खूब टिकट भी दिलाई है, बहुत अच्छे हैं।
तो देखा आपने, लोग कह रहे हैं, महिलाएं कह रही हैं कि ये जो मुद्दे हैं वो वाकई में काफ़ी इफ़ेक्टिव है, राम राज्य की जो शुरुआत हुई है वो बहुत अच्छी हुई है। मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगी, आप किसी घर की बहू हैं, बेटी हैं, आपको क्या लगता है कि आजकल जब आप सड़कों पर निकलती हैं सुरक्षित महसूस करती हैं? जो कांग्रेस के कार्यकाल में था क्या उससे अब स्थितियाँ उलट है?
बिल्कुल सही कहा आपने। अभी हमारा जो इस देश का जो मोदी जी ने इतना उद्धार किया है महिलाओं का, हम महिलाएं सारे सुरक्षित हैं, हमें किसी भी चीज़ की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, हम कभी भी रात को निकल के अपना सारा काम कर सकते हैं।
और बहुत बहुत धन्यवाद दूंगी मैं अपनी सभी महिलाओं की तरफ से कि मोदी जी ने हम महिलाओं के लिए बहुत ही अच्छा काम किया है।
शिक्षा हो, रोज़गार हो, और किस तरह से देखिए महिला होने के नाते हमें हर तरह का प्रबंधन करना होता है। आपको क्या लगता है जब आप वोट देने जाएंगी तो कौन से ऐसे मुद्दे हैं आपके दिमाग में, कौन सा ऐसा चेहरा है, ये प्रधानमंत्री चुनने का चुनाव है, तो आपको क्या लगता है कि आप किसे वोट देंगी और क्यों वोट देंगी? ये सबसे इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वोट हमारा बहुत ही बड़ा और सशक्त अधिकार होता है एक आम नागरिक का।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मोदी जी ने कई योजनाएं चलाई है, सभी वर्गों को साथ लेकर सबका साथ सबका विकास के मुद्दे से आगे चलते हैं। सभी महिलाओं को, बच्चों को, मतलब सभी अटल पेंशन योजना हो गई, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना हो गई, जन धन योजना हो गई, सुकन्या योजना हो गई, मतलब हर एक योजना सभी वर्गों के लिए इतने उस उससे का वो की है मोदी जी ने कि एक विकास पुरुष के नाम से अब उसमें कोई सोचना ही नहीं है, कोई संदेह नहीं है। जैसा कि अभी एक महिला को टिकट देकर उन्होंने हमें वो किया है, तो हम भारी से भारी बहुमत से और भारी से भारी मुझसे मोदी को ही जिताएंगे, मोदी जी को ही।
तो देखा आपने, इनको मुंह ज़बानी यादें, योजनाएं इन्होंने चार पांच तो आपको गिना ही दी हैं स्क्रीन पर मेरे साथ। और जिस तरह से महिलाओं में ये मुद्दे पहुंच रहे हैं, BJP की जो नीतियां पहुंच रही हैं, वाकई काबिल तारीफ़ है। मैं आपसे जानना चाहूँगी, मैं थोड़ा सा और पीछे जाकर आ, हमारी बुजुर्ग महिलाओं से भी बातचीत करना चाहूँगी। मैं मैं आपसे जानना चाहूँगी माता जी, जब आप वोट देने जाएंगी तो आप कौन से ऐसे मुद्दे लेकर सोचती हैं कि मैं यानी प्रधानमंत्री देखना चाहूँ हूँ नरेंद्र मोदी को, कोई ना कोई थाने दिखे हैं कांग्रेस में कोई चेहरों की कोई मारो पीएम बन सके?
हाँ, एक तो अयोध्या में राम मंदिर बनवाया, उस वजह से मोदी जी को वोट दूंगी मैं। और कई योजनाएं ऐसी करी हैं जो भाई सिलेंडर गरीबन को जो फ्री दिए हैं, और जो घर की जो समस्याएं वो करी हैं औरतन के लिए, इसलिए मैं मोदी जी को वोट देने जाऊँ।
तो देखा आपने, इन्होंने कहा साफ साफ कि मैं मोदी जी को वोट देने जा रही हूँ क्योंकि उन्होंने बहुत सी ऐसी समस्याएं हैं जो हमारी सुलझा दी है। आप बताइए, आप कौन सी मुद्दों पर वोट देने वाली हैं इस बार अपना?
मोदी जी का राज आ गया, अब कुछ नहीं हो रहा है, अब हो रहा है, अच्छा हो रहा है।
तो आ, इनको लगता है कि यहाँ पर राम राज्य की शुरुआत हो चुकी है, महिलाएं हर मुद्दे पर यहाँ पर बातचीत करना चाहती हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप कौन सी ऐसी नीतियाँ, देखिए BJP महिलाओं को कितना आगे बढ़ा रही है और अपने प्रत्याशी बनाकर, सांसद प्रत्याशी बनाकर उतार रही है, तो आपको क्या लगता है कि BJP महिलाओं को आगे से आगे बढ़ा रही है, नारी की जो शक्ति है उसको पहचान पा रही है?
देखो, मोदी जी ने जो किया वो बहुत ही अच्छा किया। एक तो राम मंदिर बनाया, एक जो ये सांसदों में जो लेडीज़ों को उतारा है वो भी एक बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि जब लेडीज़ें उतरेगी तो अभी नारी शक्ति का पता चलेगा कि नारी शक्ति में कितनी शक्ति होती है, और तभी पुरुष लोग समझ पाएंगे कि आज आदमी नहीं औरतें भी आगे काम कर सकती है। हम यही चाहते हैं कि हम आप तो मोदी जी को ही वोट दें।
बहुत बढ़िया इन्होंने कहा है कि आदमी नहीं औरतें भी सशक्त होकर काम कर सकती है और ये सशक्त होकर काम करने का मौका BJP पार्टी ने महिलाओं को दिया है। जी, आप क्या कहेंगे?
मोदी जी ने बहुत ही अच्छा काम किया है कि महिला को टिकट दे करके नारी शक्ति को मजबूत किया है और आज देश में बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जो राजस्थान है वो वीरांगनाओं का देश रहा है और वीरांगनाएं जैसे राज पद्म पद्मावती है और रानी लक्ष्मीबाई है और आज मतलब अंतरिक्ष में देखो, कहीं भी किसी भी क्षेत्र में देखो, औरतें बहुत नाम रोशन कर रही है और विधायक का टिकट दे करके उन्होंने ये साबित कर दिया कि औरत किसी भी क्षेत्र में किसी भी क्षेत्र में कमज़ोर नहीं है और आज हमारी आवाज़ वो दिल्ली तक उठाएंगी और हम उनको भारी से भारी बहुमत दे करके विजयश्री का चोला पहनाएंगे। और औरतों को हमने कह, सब औरतों ने निश्चय कर लिया कि कब वो उन्नीस तारीख की दिन आए, कब हम सुबह जल्दी उठ करके राबड़ी छाछ खा करके और जल्दी से जल्दी वोट डालें। और रात को ही जैसे बासोड़ा होता है तो बासोड़ा पे रात को ही खाना बनता है और अभी भी बासोड़ा आ रहा है और उसके तुरंत बाद उन्नीस तारीख आएगी और हम लोग भारी बहुमत दे करके मंजू शर्मा को विजयश्री का चोला पहनाएंगे।
जी, तो मैं चाहूँगी कि आप सब लोग एक आवाज़ में अगर अपनी आवाज़ बुलंद करके बताएं ताकि आवाज़ दूसरे ऑपोजिशन तक भी पहुंचे और BJP की नीतियों को साफ-साफ ये BJP तक भी पहुंचे कि आपकी नीतियां महिलाओं तक कितनी घर कर गई है।
हर हर मोदी,
हर हर मोदी, हर हर मोदी
जिंदाबाद।
हर हर मोदी।
जिंदाबाद।
तो देखा आपने किस तरह से महिलाओं के अंदर मुद्दे हैं वो सारे ज्वलनशील हैं। कोई भी मुद्दा हो, शिक्षा का हो, रोज़गार का हो, उनकी सुरक्षा का हो या फिर उन्हें मौका देने का हो, हर मुद्दे पर ये बातचीत करना जानती हैं और अब की बार अपनी नारी शक्ति का ये यहाँ पर एग्जाम्पल ज़रूर देंगी। और जिस तरह से इनमें जोश दिखाई दे रहा है यहाँ पर, उस तरह से साफ-साफ लग रहा है कि इस बार भी मिशन 25 राजस्थान में पूरा होगा और हर सीट पर विजय बनाने के लिए ऐसे लोग रण में मौजूद हैं। BJP की जीत सुनिश्चित यहाँ पर दिखाई दे रही है। अ, कैमरामैन करण शर्मा के साथ चेतना शर्मा, rajasthan samvad। नमस्कार।